Welcome to next exam. आज है 29 मार्च 2023 और 29 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में हमजा यूसुफ किस देश के प्रथम मंत्री चुने गए? तो स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री चुने गए हैं हमजा यूसुफ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं स्कॉटिश नेशनल पार्टी के नेता हमजा यूसुफ। ये पाकिस्तान मूल के हैं और अब ये स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री चुने गए। अब स्कॉटलैंड, तो ये है मैप में स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड की कैपिटल क्या है? एडिनबर्ग। स्कॉटलैंड की करेंसी क्या है? Pound sterling. और अब स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री तो यही चुने गए हैं हमजा यूसुफ। अच्छा, अभी नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति राम सहाय प्रसाद यादव चुने गए। शेख अहमद नवाब अल अहमद अल सबा को कुवैत का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी को कतर का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। वान थुओंग ये वियतनाम के नए राष्ट्रपति बने हैं। बोला टिनुबू ये नाइजीरिया के नए राष्ट्रपति बने हैं। और निकोस क्रिस्टोडोलाइट्स ये साइप्रस के नए राष्ट्रपति बने। तो ये अभी रिसेंट प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति हैं, ये आप याद रखिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने कृत्रिम लक्ष्य पर सुपरसोनिक एंटीशिप मिसाइल दागी है? तो अभी रूस ने जापान सागर के ऊपर कृत्रिम लक्ष्य पर सुपरसोनिक एंटीशिप मिसाइल दागी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब रूस ने दागी तो ये है मैप में रूस। रूस की कैपिटल क्या है? मॉस्को। रूस की करेंसी क्या है? Russian rouble. रूस के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Vladimir Putin. और रूस के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Mikhail Mishustin. अभी एफ ए टी एफ ने रूस की सदस्यता रद्द की है।
अक्टूबर माह में भारत का शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता रूस बना। फाइनेंस ईयर 2023 में रूस भारत के पिग आयरन का सबसे बड़ा आयातक बना। रूस भारत का सातवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना है। रूस ने पूर्व अमेरिकी सुरक्षा कॉन्ट्रैक्टर एडवर्ड स्नोडेन को अपनी नागरिकता प्रदान की है। अच्छा, रूस में उरल के पहाड़ हैं, लेक बैकाल है और माउंट एल्बरस है। इतना आपको रूस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने बेंगलुरु में भगवान बसवेश्वर और नाथ प्रभु केम्पेगौड़ा की मूर्तियों का अनावरण किया? तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कर्नाटक के बेंगलुरु में भगवान बसवेश्वर और नाथ प्रभु केम्पेगौड़ा की मूर्तियों का अनावरण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इनोसेंट वारिद थेक्केथला का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो इनोसेंट वारिद थेक्केथला ये एक मलयालम अभिनेता थे और ये एमपी भी रहे थे, यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी रहे थे। तो अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थे इनोसेंट वारी थेक्केथला, अभी 75 वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनडीटीवी ने किसे गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो अभी एनडीटीवी ने यूके सिन्हा को गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं सेबी के पूर्व प्रमुख यूके सिन्हा, यानी कि उपेंद्र कुमार सिन्हा। अभी एनडीटीवी ने इनको गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया। अच्छा, अभी कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में ललित कुमार गुप्ता को नियुक्त किया गया। ताजिकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में के आर पार्वती को नियुक्त किया गया। बीपीसीएल का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक जे कृष्ण कुमार को नियुक्त किया गया और टीसीएस का सीईओ के कृतिवासन को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के प्रधानमंत्री ने देशव्यापी विरोध के बाद न्यायिक सुधारों को स्थगित करने की घोषणा की है? तो अभी इजराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू ने देशव्यापी विरोध के बाद न्यायिक सुधारों को स्थगित करने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये न्यायिक सुधार क्या थे? एक्चुअल में था क्या, इजराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू, वहां पे जो सुप्रीम कोर्ट है उसके जजों का नियुक्ति का अधिकार अपने पास रखना चाहते थे, यानी कि सुप्रीम कोर्ट में जो जज हैं वहां प्रधानमंत्री की चॉइस के, यानी कि प्रधानमंत्री की मर्जी से नियुक्त हों। ये एक न्यायिक सुधार के तौर पर इन्होंने जनता के सामने पेश किया। अब होगा क्या, जैसे किसी कंट्री में अगर डेमोक्रेसी है और वहां पे अगर प्राइम मिनिस्टर ये चाहे कि जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं वो मेरी परमिशन से या मेरे चॉइस के अपॉइंट हों, तो क्या वो डेमोक्रेसी रह जाएगी? कभी नहीं रहेगी, क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट के जज ही प्राइम मिनिस्टर की चॉइस के होंगे तो वहां पे न्याय क्या होगा? यही सुधार इन्होंने करने की कोशिश की। ये सुधार नहीं थे, एक तरह की कमांड अपने हाथ में लेने था। और वहां पे क्या हुआ, इजराइल की जो जनता थी वो सड़कों पे आ गई, बहुत सारे विरोध प्रदर्शन हुए। उसके बाद इन न्यायिक सुधारों को स्थगित करने की घोषणा इजराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू ने की है। अब इजराइल तो ये है मैप में इजराइल। इजराइल की कैपिटल क्या है? यरूशलेम। इजराइल की करेंसी क्या है? इजरायली न्यू सेकल। और इजराइल के प्राइम मिनिस्टर कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू। अच्छा, अडानी ग्रुप ने इजराइल में हाइफा बंदरगाह का अधिग्रहण किया है। यूएई और इजराइल ने पहले अरब मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इजराइल ने नई नौसेना वायु रक्षा प्रणाली सीडोम का सफल परीक्षण किया और इसाक हर्जोग इजराइल के राष्ट्रपति बने हैं। अच्छा, इजराइल के तेल अबीब शहर में एक स्ट्रीट का नाम बदल के गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर के नाम पर रखा गया है। और एक क्वेश्चन और बन जाता है इजराइल से कि इजराइल की संसद का नाम क्या है? तो इजराइल की संसद का नाम है Knesset, K N E S S E T. Next question है, गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफाओं तक तैरने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो आईपीएस अधिकारी हैं कृष्ण प्रकाश। ये गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफाओं तक तैरकर पहुँचने वाले पहले व्यक्ति बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं आईपीएस अधिकारी कृष्ण प्रकाश। इन्होंने लगभग 16 किलोमीटर की ये दूरी तैरकर 5 घंटे 26 मिनट में तय की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और अफ्रीकी देशों के सेना प्रमुखों का पहला संयुक्त सम्मेलन कहां आयोजित किया गया? तो ये पुणे में आयोजित किया गया है। भारत और अफ्रीकी देशों के सेना प्रमुखों का ये सम्मेलन है और ये पुणे में आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आईआईटी ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए उपकरण विकसित किया है? तो अभी आईआईटी मद्रास ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए एक उपकरण विकसित किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस उपकरण से सिर्फ 23 मिनट में दूध में क्या मिलावट है इसका पता लगाया जा सकता है। अब आईआईटी की बात है तो आईआईटी रुड़की के वैज्ञानिकों ने नए जीवाणुरोधी अणु IITR double zero six nine three की खोज की। रिलायंस लाइफ साइंसेज को आईआईटी कानपुर से जीन थेरेपी टेक्नोलॉजी का लाइसेंस मिला है और केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने आईआईटी रोपड़ में युवा उत्सव की शुरुआत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने लद्दाख साहित्य सम्मेलन के तीसरे संस्करण का उद्घाटन किया है? तो लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा। इन्होंने लद्दाख साहित्य सम्मेलन के तीसरे संस्करण का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब लद्दाख तो ये है मैप में लद्दाख। लद्दाख के अभी लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा। लद्दाख पहली फ्रोजन लेक मैराथन की मेजबानी कर रहा है। यायात्सो को लद्दाख का पहला जैव विविधता स्थल बनाया जाएगा। भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन सद्भावना का आयोजन लद्दाख में किया जा रहा है। लद्दाख की रक्त से कार्पो खुबानी को जीआई टैग मिला है और लद्दाख में मैं भी सुभाष अभियान शुरू किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईएमएफ ने किस अफ्रीकी देश को 80.77 मिलियन डॉलर की सहायता प्रदान की है? तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इसने अभी बुर्किना फासो को 80.77 मिलियन डॉलर की सहायता प्रदान की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। यह है मैप में बुर्किना फासो। बुर्किना फासो की कैपिटल क्या है? ओउगादोंगो। क्या है? ओउगादोंगो। और इसकी करेंसी क्या है? West African franc. अच्छा, बुर्किना फासो के प्राइम मिनिस्टर कौन है? के डी टम्बेला। कौन है? के डी टम्बेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने किस राज्य की बाढ़ प्रबंधन परियोजनाओं के लिए 108 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी? तो वर्ल्ड बैंक ने अभी असम की बाढ़ प्रबंधन परियोजना के लिए 108 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब असम, तो ये है मैप में असम। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और असम के अभी नए गवर्नर बने हैं गुलाब चंद कटारिया। अच्छा, पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव असम में हुआ है। असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया। असम सरकार ने मटियाबाग हवा महल का अधिग्रहण किया है। और असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी। अच्छा, असम के लोक नृत्य कौन से हैं? कटी बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झुमुर। अच्छा, असम में कौन कौन सी नेशनल पार्क हैं? काजीरंगा, मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई। ये असम के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। इसमें से काजीरंगा नेशनल पार्क सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट है। ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है। और काजीरंगा नेशनल पार्क देश का इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने सिलिकॉन वैली बैंक का अधिग्रहण किया है? तो अभी फर्स्ट सिटीजन्स बैंक ने सिलिकॉन वैली बैंक का अधिग्रहण किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा होपी किस देश में रहने वाले लोगों का एक जाति समूह है? तो होपी अभी अमेरिका में रहने वाले लोगों का एक जाति समूह है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब अमेरिका, तो अभी रवि चौधरी अमेरिका की वायुसेना के सहायक सचिव बने हैं। रवि चौधरी ये अमेरिका की वायुसेना के सहायक सचिव बने। एरिक गारसेटी भारत में अमेरिकी एम्बेसडर नियुक्त हुए हैं। अमेरिका की सीनेट ने मैकमोहन रेखा को अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में मान्यता दे दी है। और सिटी इंडेक्स 2023 में सबसे ज्यादा महिला अरबपतियों की सूची में अमेरिका टॉप पर रहा है। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? कूप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ईपीएफओ यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने वर्ष 2022-23 के लिए ब्याज दर बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दी है? तो ईपीएफओ ने अभी ब्याज दर बढ़ाकर 8.15% कर दी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में भारत में कौन मोटो जीपी का प्रसारण करेगा? तो वाईकॉम 18 अभी इंडिया में मोटो जीपी का प्रसारण करेगा। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा। क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज ने किसे अपना सीएफओ नामित किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप है उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.